Hello friends, welcome to my AK classes YouTube channel. दोस्तों, तबीयत ख़राब होने की वजह से मैं रेगुलरली अपलोड नहीं कर पा रहा, बट जल्द ही मैं जो भी रिमेनिंग CURRENT AFFAIRS हैं उसको जल्द से जल्द अपलोड करूँगा। चलिए आज हम 1 मई 2020 के CURRENT AFFAIRS करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, ऐसा कौन सा राज्य है जिसने जीवन अमृत योजना स्टार्ट की है जिससे लोगों की जो इम्यूनिटी सिस्टम है उसको स्ट्रॉन्ग किया जा सके? तो ऐसा करने वाला राज्य कौन है? वो है मध्य प्रदेश, ठीक है। और ये इसमें एक ख़ास तरह का त्रिकूट चूर्ण होता है जो कि हर्बल पाउडर की तरह है, और इससे लगभग 1 करोड़ पीपल की जो इम्यूनिटी है उसको स्ट्रॉन्ग किया जाएगा। और अभी फ़िलहाल इन्होंने एक और स्कीम लॉन्च की थी जिसका नाम था जीवन शक्ति मध्य प्रदेश, और इसमें 11 रुपये जो पर मास्क है, मास्क बनाएगी जो भी रूरल वुमेन है, और तो वो 11 रुपये पर मास्क गवर्नमेंट ही उनको प्रोवाइड करेगी। और एक जीवन नाम का वेंटिलेटर भी है जो कि इंडियन रेलवे ने अभी रिसेंटली लॉन्च किया था, और मध्य प्रदेश ने टो पेरेंट ऐप मोबाइल ऐप भी लॉन्च किया। चलिए इसकी ट्रिक करते हैं। शिवजी का जीवन शक्ति और उनकी जटाओं में गंगा माता के अमृत से भरपूर है। मेरे कहने का मतलब क्या है कि शिवजी, शिवजी मतलब शिवराज सिंह चौहान, शिवराज सिंह चौहान आपको पता है कि वहाँ के सीएम हैं। तो शिवजी का जीवन शक्ति, मैंने जीवन शक्ति इसलिए लिखा है क्योंकि जीवन शक्ति भी वहीं की एक स्कीम है, और इन दोनों को मैंने मिक्स करके ट्रिक बनाई है। तो इस ट्रिक में दो क्वेश्चन कवर होते हैं, शिवजी का जीवन शक्ति और उनकी जटाओं में, क्योंकि आपको पता है उनकी जटाओं में क्या है, गंगा माता का अमृत होता है, ठीक है। तो शिवजी का जीवन शक्ति और उनकी जटाओं में गंगा माता के अमृत से भरपूर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, debut movie of late Rishi Kapoor ji. तो देखिए दोस्तों, आपको इसका आंसर पता ही होगा और मैं इस पर ट्रिक भी नहीं बनाना चाहता, ठीक है, क्योंकि ये बहुत ही अच्छे पर्सन और एक लेजेंडरी एक्टर थे, ठीक है। और मेरा नाम जोकर इनकी मूवी का नेम था, इनकी पहली मूवी का नाम मेरा नाम जोकर था। और इनके, इन्होंने, इनके ऑटोबायोग्राफी की जो बुक है उसका नाम क्या है, खुल्लम खुल्ला, ठीक है, याद रखिएगा। नेक्स्ट है, पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के इंटेरियम एमडी एंड सीईओ कौन है? तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है नीरज व्यास, ठीक है। पीएनबी हाउसिंग फाइनेंस के एमडी एंड सीईओ का नाम क्या है? नीरज व्यास। एसएस मल्लिकार्जुन राव जो हैं वो सीईओ हैं पीएनबी के, और यूबी प्रवीण राव, क्योंकि राव राव कहीं मिक्स ना हो जाए इसलिए मैंने ये लिखा है, यूबी प्रवीण राव नास्कॉम के जो हैं हेड हैं। और पीओयू, इसको याद रखिएगा, पीओयू, पो, POU, PNB, Oriental Bank of Commerce और यूनाइटेड बैंक, ठीक है, क्योंकि ये तीनों मर्ज होके एक बैंक बन गया है जिसका नाम पीएनबी है, जो कि सेकंड लार्जेस्ट बैंक है इंडिया का, ठीक है। नेक्स्ट है इसकी ट्रिक, पीएनबी नीरज नीरव, इसको इससे याद रखिएगा, पीएनबी नीरज नीरव। आपको पता है कि नीरव मोदी जो सबसे ज़्यादा मतलब लोन डिफ़ॉल्टर थे, किस बैंक से थे, वो पीएनबी बैंक से ही थे, ठीक है। इस, इसके ऊपर मैंने ट्रिक बनाई है। पीएनबी ने नीरज की तरह, नीरज की तरह मतलब पानी की तरह पैसा दिया है नीरव मोदी को। पीएनबी ने नीरज की तरह पैसा दिया है नीरव मोदी को, इसलिए वो भाग गया। नेक्स्ट है दीपक अग्रवाल, जिनको अभी अभी फ़िलहाल बैन किया गया है आईसीसी द्वारा, वो किस T twenty T ten sorry T ten है, टी टेन क्रिकेट फ्रेंचाइज के ओनर थे। तो इसका आंसर है सिंधीस। याद रखिएगा ये टी टेन है, मतलब इसमें दस ओवर का खेल होता है, जैसे टी ट्वेंटी होता है, ये टी टेन है, दस ओवर का खेल होता है। और सिंधीज, ठीक है, सिंधीज टीम के ये ओनर थे। और सिंधीज एक तरह का मतलब एक सिंधी लैंग्वेज होती है जो कि गुजरात में बोली जाती है, ठीक है। वहाँ पे आपको पता है बड़े बड़े बिजनेसमैन हैं, और ज़्यादातर बिजनेसमैन क्या हैं, वो बनिया हैं, बनिया लोग हैं, ठीक है। तो मैंने उसके ऊपर एक ट्रिक बनाई है। खैर एक बार आप जो महत्वपूर्ण पॉइंट है वो पढ़ लीजिए। आईसीसी का हेडक्वार्टर दुबई में है और टी टेन क्रिकेट लीग 2018 के करप्शन चार्ज में इनको जो है बैन किया गया है दीपक अग्रवाल जी को। और आईसीसी जो फिफ्टी फिफ्टी ओवर का वुमेन्स का जो वर्ल्ड कप होगा वो न्यूजीलैंड में होगा 2021 में। आईसीसी टी ट्वेंटी का वर्ल्ड कप 2022 होगा साउथ अफ्रीका में वुमेन का, पर मैन का ICC T twenty world cup 2020 का ऑस्ट्रेलिया में होना है इसी साल, ठीक है। तो इसकी ट्रिक क्या है, सिंधी, सिंधी मतलब बनिया, इससे आप याद रखिएगा, सिंधी मतलब बनिया, बनिया बंदा, सिंधी बनिया, ठीक है। सिंधी बिजनेसमैन अगर दीपक ना जलाए तो उनका काम में मन नहीं लगता, क्योंकि आपको पता है कि ज़्यादातर बनिया लोग क्या करते हैं कि वो कोई भी काम करते हैं दीपक जला के करते हैं। दुकान में जाना है तो दीपक जलाएंगे, आरती करेंगे, जो कि बहुत अच्छी बात है, ठीक है। अगर वो नहीं करते तो उनका काम में मन नहीं लगता, लगेगा भी कैसे, क्योंकि भगवान की आरती नहीं की, ठीक है, उनका मन नहीं लगता। तो इससे आप इस ट्रिक को याद रखिएगा। नेक्स्ट है the next ambassador of India to the United Nation is, इनका नाम क्या है, इनका नाम है टी एस त्रिमूर्ति। इसकी बहुत ही अच्छी ट्रिक है, बहुत ही आसान ट्रिक है याद रखने के लिए कि त्रिमूर्ति बालाजी, त्रिमूर्ति बालाजी मतलब बालाजी हनुमान जी, त्रिमूर्ति बालाजी ने यूनाइट किया है नेशन को, कि उन्होंने यूनाइट किया है नेशन को। नेक्स्ट है, अब ये तीन रिसेंट जो अपॉइंटमेंट हुई हैं, ठीक है, एम्बेसडर की, वो भी पढ़ लेते हैं। India's next ambassador to Qatar, इनका नाम है दीपक मित्तल, ठीक है। मित्तल से मैंने बनाया मिट्टी, मिट्टी के दीपक को कतर में लगाओ, कतार में लगाओ, मिट्टी के दीपक को कतार में लगाओ, उनको लाइन में लगाओ। नेक्स्ट है Piyush Srivastava, India's next ambassador to Bahrain. इसकी ट्रिक है, पीयूष जी रेलवे द्वारा बाहर आते जाते रहते हैं। आपको पता है कि पीयूष जी जो कि हमारे रेलवे मिनिस्टर हैं, ठीक है, उससे मैंने ये ट्रिक बनाई है, पीयूष जी रेलवे द्वारा बाहर आते जाते रहते हैं। नेक्स्ट है नम्रता एस कुमार, इनको एम्बेसडर बनाया गया है रिपब्लिक ऑफ स्लोवेनिया।
इसकी ट्रिक क्या है कि जो एम्बेसडर होते हैं वो आपस में बहुत स्लो और नम्रता से पेश आते हैं, कि नम्रता से वो बातचीत करते हैं, बहुत ही स्लो बातचीत करते हैं, नम्रता से पेश आते हैं, ठीक है। नेक्स्ट है, Which rating agency has projected that the total loss to India due to lockdown would be 10 lakh crore और 7000 पर पर्सन। ऐसी कौन सी रेटिंग एजेंसी है? तो उसका नाम है क्राइसिल, ठीक है। और एक और इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो कि आईसीएमआर किरण मजूमदार शाह, इनको लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड दिए गए। ये हाईएस्ट सिविलियन ऑनर है, ऑस्ट्रेलिया द्वारा इनको दिया गया है जो सम्मान है, और ये बायोकॉन के चेयरमैन है, ठीक है। नेक्स्ट है, Which nation has supported Australia demand for an international investigation into the origin of the corona virus outbreak. ऐसा कौन सा कंट्री है जिसने ऑस्ट्रेलिया को सपोर्ट किया है ताकि वो इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन कर सकें कि इसका एग्जैक्ट प्लेस क्या है कोरोना वायरस का ओरिजिन का, ठीक है। तो देखिए कि वैसे इसका आंसर यूएस है। यूएस ने इसको क्यों सपोर्ट किया है? क्योंकि जो यूएस है ना, यूएस, कनाडा और ऑस्ट्रेलिया, इन तीनों की आपस में बाउंड्री लगती है, ठीक है। आपस में जो बाउंड्री है वो शेयर करते हैं। तो यूएस तो ऑब्वियस सी बात है वो उनको सपोर्ट करेगा ही, क्योंकि यूएस में इतने सबसे ज़्यादा केस आ रहे हैं तो ऑस्ट्रेलिया में भी होंगे ही। इससे जो कि ऑस्ट्रेलिया के जो पीएम है, ये जो पिक है ये स्कॉट मॉरिसन की है, ठीक है। तो इन्होंने ये फैसला लिया, इन्होंने इंटरनेशनल इन्वेस्टिगेशन की मांग की है। ट्रिक क्या है कि यूएस तो सपोर्ट करेगा क्योंकि उसकी बाउंड्री जो लगती है ऑस्ट्रेलिया से, क्योंकि वो तो सपोर्ट करेगा ही, अभी जो मैंने समझाया आपको। नेक्स्ट है, the new development bank pledges to allocate up to dash billion dollar for loans to BRICS state to boost their economies. कितने बिलियन डॉलर दिए हैं लोन के लिए उनकी इकोनॉमी को स्ट्रॉन्ग करने के लिए? पंद्रह बिलियन डॉलर। और आप ये याद रखिएगा कि जो एनडीबी का हेडक्वार्टर है ना वो शंघाई चाइना में है, क्योंकि अभी जो आईबीपीएस क्लर्क नाइन का एग्जाम हुआ था उसमें भी ये पूछा गया था, ठीक है। आप ध्यान से इसको करना, याद रखिएगा कि एनडीबी, एनडीबी का हेडक्वार्टर शंघाई चाइना में है। और ब्रिक्स की फुल फॉर्म क्या है? Brazil, Russia, India, China and South Africa. Next है, the chairperson of the public enterprises selection board is, किनको चुना गया है? राजीव कुमार। इसकी ट्रिक क्या है? पब्लिक राजी नहीं होती, सरकार जो कोई भी काम कर ले, कि पब्लिक कभी भी राजी नहीं होती। राजी मतलब राजीव जी, पब्लिक, पब्लिक मतलब public enterprises selection board. Public राजी नहीं होती, सरकार जो कोई भी कदम उठा ले, जो कोई भी काम कर ले, पब्लिक ने कुछ ना कुछ तो कहना ही है।
आयुष्मान भारत दिवस कब मनाया जाता है? तो ये 30 अप्रैल को मनाया जाता है, ठीक है, इसको याद रखिएगा। पीएमजेएवाई की फुल फॉर्म क्या है? प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना। नेक्स्ट है, एडीबी ने किस इंडियन स्टेट को 346 मिलियन डॉलर का लोन दिया है ताकि वो रिलायबल पावर कनेक्शन दे सके इन रूरल एरियाज़ में? तो ऐसा करने वाला ऐसा कौन सा राज्य है? सॉरी, किसको मिले हैं? महाराष्ट्र है, महाराष्ट्र स्टेट को मिले हैं। और एडीबी का जो हेडक्वार्टर है वो मनीला फिलीपींस में है। और इसके जो हेड हैं उनका नाम है मसासुकु असाकावा, याद रखिएगा। और जो इम्पोर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि औरंगाबाद एयरपोर्ट को का नाम बदल के क्या रखा गया है? छत्रपति छत्रपति संभाजी महाराज, छत्रपति संभाजी महाराज। मुंबई सेंट्रल का नाम चेंज करके क्या रखा गया है? नाना शंकर सेठ। और वधावन पोर्ट जो है वो थर्टींथ मेजर पोर्ट है जो कि महाराष्ट्र में है, जो कि महाराष्ट्र में है। और महाराष्ट्र में जो न्यूक्लियर पावर प्लांट है इंपॉर्टेंट, जैतापुर एंड तारापुर। इसकी ट्रिक क्या है? महान लोग, कि जो महान लोग होते हैं अड़ब स्वभाव के नहीं होते, कि जो महान, महान से मतलब महाराष्ट्र, कि जो महान लोग होते हैं वो अड़ब स्वभाव के नहीं होते, वो गुस्से वाले नहीं होते, बहुत प्यार से बातचीत करते हैं। नेक्स्ट है, इंटरनेशनल जैज डे कब मनाया जाता है? तो ये थर्टीथ अप्रैल को मनाया जाता है। नेक्स्ट है, the eleventh session of Petersburg climate dialogue was organised by which nation? तो ये जर्मनी द्वारा ऑर्गेनाइज किया गया है, ठीक है, इलेवेंथ डायलॉग है और जर्मनी और ब्रिटेन ने मिलकर ये ऑर्गेनाइज किया है। और बट ये सेशन कहाँ पे हुआ है? वो जर्मनी में हुआ है, ठीक है, सॉरी जर्मनी ने ऑर्गेनाइज किया है, पर यूके जो ब्रिटेन है वो इसका पार्टनर है जर्मनी के साथ इस डायलॉग में। इसकी ट्रिक क्या है? उसने पिटर पिटर कर बर्गर खाया क्योंकि उसमें बहुत जर्म थे, ठीक है, क्योंकि उसने पिटर पिटर करके बहुत धीरे धीरे बर्गर खाया क्योंकि उसमें जर्म थे, उसको तकलीफ हो रही थी, ठीक है, जर्म से जर्मनी याद रखिएगा और पीटर पीटर से पीटर्सबर्ग। नेक्स्ट है, shipping ministry has announced a compensation of rupees 50 lakh for people employed with major ports in the nation. How many major ports are there in India? तो इंडिया में थर्टींथ मेजर पोर्ट्स हैं और थर्टींथ मेजर पोर्ट का नाम क्या है? वधावन, जो कि हमने रिसेंटली अभी पढ़ा था। थर्टींथ नेशनल शिपिंग बोर्ड किनको बनाया गया है? मलिनी शंकर, ठीक है, मलिनी शंकर जी को बनाया गया है। इनका हेड अभी जो रिसेंट अपॉइंटमेंट हुई थी ये याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, Malini Shankar national shipping board. और शिपिंग मिनिस्टर ऑफ इंडिया का क्या नाम है? इनका नाम है Mansukh Mandaviya. Name the Indian which has been features among the top 20 inspirational leaders of the medicine maker power list 2020। तो इनका नाम क्या है? इनका नाम है किरण मजूमदार शाह, जो कि बायोकॉन के चेयरमैन हैं, जिनकी मैंने अभी बात की थी, और ऑस्ट्रेलिया द्वारा भी इनको ऑनर किया गया है, ठीक है। ये किरण मजूमदार शॉ जी हैं। और ट्रिक क्या बनाई है कि कोरोना के टाइम में मेडिसिन मेकर मज़े में है। कोरोना के टाइम में जो भी मेडिसिन मेकर है, जो मेडिसिन बना रहे हैं, क्योंकि उनको फ़ायदा हो रहा है, बहुत फ़ायदा हो रहा है, मेडिसिन मेकर मज़े में है, ठीक है। नेक्स्ट है last, the Indian Meteorological Department has announced a new list with the names of dash tropical cyclones that are likely to emerge over the North Indian Ocean. तो कितने हैं ट्रॉपिकल साइक्लोन्स? तो ये हैं 169। इसकी ट्रिक आप थोड़ा सा मतलब याद रखिएगा, जैसे मेट्रोलॉजिकल का जो अल्फ़ाबेट है वो एम है, एम कौन से अल्फ़ाबेटिकल नंबर पे आता है? 13, और 13 का स्क्वायर क्या होता है? 169। इससे आप याद रख लीजिएगा, ठीक है। Thank you for watching, please like share and comment, please subscribe ज़रूर कीजिएगा अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी। Thank you so much.